जय हिंद। आज हम लोग बात करेंगे मानव शरीर के महत्वपूर्ण कुछ अंग के बारे में, जो हम लोगों के शरीर में काम करता है। जैसे कि मान लीजिए कि जैसे हम बताए थे कि एक सिस्टम है कंप्यूटर, उसमें कीबोर्ड लगा हुआ है, माउस लगा हुआ है, सीपीयू लगा हुआ है, तो एक वो पूरा सिस्टम बना हुआ है। तो उसके साथ में सीपीयू वाला काम कर रहा है, कीबोर्ड वाला काम कर रहा है, माउस वाला काम कर रहा है। उसी तरह से हम लोगों का शरीर में हर जो सिस्टम है उसका एक अलग अलग सिस्टम है और वो सिस्टम कुछ ना कुछ के साथ मिलकर काम कर रहा है। लेकिन आज हम लोग जानेंगे उन सिस्टम के हर एक एक पार्ट के बारे में, उसमें से कुछ पार्ट के बारे में हम लोग जानेंगे, ठीक है। सिस्टम के बारे में नहीं जानेंगे, हर हम लोग एक एक पार्ट के बारे में जानेंगे। जैसे कि ब्रेन हो गया, हृदय हो गया, liver हो गया, kidney हो गया, तो ये सब के बारे में हम लोग जानेंगे कि उसका क्या काम है और कहाँ पे रहता है, ठीक है। तो सबसे हम लोग सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि दो तरह के होते हैं, जैसे कि एक हम लोग का बाहर ही हो गया और एक हम लोग का अंदर हो गया। जैसे शरीर का बाहर कुछ अंग होते हैं और कुछ अंग शरीर के अंदर होते हैं। जैसे ये नाक हो गया, ठीक है, ये शरीर के बाहर है, ये जीभ हो गया, मुंह हो गया, तो ये शरीर के बाहर है। लेकिन हम लोगों का जो शरीर के अंदर है, जैसे दिल हो गया, heart हम लोग का हृदय है, वो शरीर के अंदर है, liver हो गया, वो भी शरीर के अंदर है, उसको हम लोग देख नहीं सकते हैं, छू नहीं सकते हैं। लेकिन जीभ को हम लोग छू सकते हैं, जीभ को हम लोग देख भी सकते हैं आईना में करके, ठीक है, नाक को भी हम लोग छू सकते हैं, देख सकते हैं। तो ये हो गया EXTERNAL ORGAN यानी बाहरी अंग, बाहरी अंग, और एक हो गया आंतरिक अंग, एक हो गया आंतरिक अंग, एक हो गया बाहरी अंग। तो हम लोग बाहरी अंग के बारे में सबसे पहले जानते हैं। देखिए, हम लोग शरीर के बारे में अगर जानेंगे या शरीर के बारे में अगर पढ़ेंगे तो हम लोगों को कहीं प्रैक्टिकल करने जाने का ज़रूरत नहीं है, क्योंकि शरीर के बारे में पढ़ना है तो हम लोग के पास ऑलरेडी एक शरीर है। तो बाहरी अंग के बारे में हम लोग जानेंगे तो सबसे पहले हम लोग का जो शरीर जो पूरा ढका हुआ है वो है स्किन, यानी कि त्वचा हम लोग का जो है ना, इसको चमड़ा भी बोलते हैं, खाल भी बोलते हैं, है ना। लोग बोलते हैं ना कि मार के खाल उधार देंगे, तो ये हो गया हम लोग का त्वचा, खाल। ये हम लोग का शरीर का सबसे बड़ा ऑर्गन होता है। ये स्किन जो है हम लोग का शरीर का सबसे बड़ा ऑर्गन है, त्वचा, चमड़ा, खाल इसका और अलग-अलग हिंदी में नाम है, ठीक है। इसका काम क्या होता है, मेन काम होता है, ये भी एक उत्सर्जी अंग में आता है, ठीक है। और सेंसरी ऑर्गन सेंस में भी करता है। जैसे हम लोग को कोई अगर यहाँ पे छू दिया तो हम लोग को पता चल जाता है कि कोई छू दिया या कुछ काट दिया, मच्छर वगैरह काटता है तो हम लोग को पता चल जाता है कि वहाँ पर मच्छर काट रहा है और हम लोग फटाक से उसको मार देते हैं।
तो इसमें क्या है कि ये सेंसरी में आ जाता है, एक, एक उत्सर्जी में आ जाता है। जैसे उत्सर्जी में ये हम लोग का क्या करता है कि इस पसीना बाहर कर देता है, ठीक है। गर्मी के दिन में आप लोग देखेंगे कि पूरा स्किन से जो छोटा छोटा छिद्र है वहाँ से बाहर पसीना आता है। पसीना के साथ साथ में कभी कभी वाइट वाइट आ जाता है, वो सोडियम रहता है, वो नमक जो है हम लोग के शरीर से बाहर हो जाता है। दूसरा चीज़ क्या है कि ये हम लोग का शरीर का टेम्परेचर भी मेंटेन करता है। जो त्वचा है वो हम लोग का टेम्परेचर को ही मेंटेन करता है। अगर बाहर बहुत ज़्यादा गर्मी है तो वो गर्मी स्किन पर ही लग रहा है, वो वो उतना गर्मी शरीर को अंदर नहीं जाने देगा, ठीक है। तो टेम्परेचर को भी रोकता है और बाहर के जो है डस्ट वगैरह से, जम वगैरह से भी स्किन हम लोग का एक तरह से सुरक्षा प्रदान करता है हम लोगों का पूरे शरीर को, ठीक है। तो ये इसका स्किन का काम हो गया। इसके बाद हम लोग का बाहरी ऑर्गन में जो है वो आ जाता है आपका आँख हो गया, आँख बोलते हैं, ठीक है। हम लोग तरफ गांव देहात में इसको दीदा भी बोलते हैं, दीदा, दादी नहीं दीदा। जैसे हम लोग कभी मम्मी गुस्सा उसा जाते थे ना, बोलती थी कि मार के अंतर दीदवे फोड़ देबो, या हम लोग जैसे कोई चीज़ अगर मान लीजिए ढूंढने के लिए माँ बोल दी, वो नहीं मिल रहा है तो बोलती तेरे दीदवा में पिलवा घुस गया का रे, इस तरह का भाषा का जो है प्रयोग होता था। तो हम लोग दीदा भी बोलते हैं आँख को, ठीक है। आई आई का मेन काम हो जाता है देखना, ठीक है। आई से हम लोग क्या करते हैं, देखते हैं, और वो फिर हम लोग उसको brain तक वो हम लोग को सेंस करता है। तो आँख का जो है इसका कई पार्ट हो जाता है, जिससे इसका एक पार्ट को अंदर रहता है वो आइरिस भी बोलते हैं, कॉर्निया भी बोलते हैं, ठीक है, और रेटिना भी बोलते हैं। ये सब आँख का ही एक पार्ट है जो हम लोग का आँख के अंदर में रहता है। प्यूपिल जो ये ब्लैक वाला आँख में जो दिखता है ब्लैक कलर का, उसको प्यूपिल बोलते हैं। ब्लैक वाला जो दिखता है उसको क्या बोलते हैं, प्यूपिल बोलते हैं। तो आँख जो है इतना सारा पार्ट्स को लेकर के और भी कई पार्ट्स है अंदर में, वो सब जो उसको ब्लड सप्लाई करते हैं उसको रेटिनल आर्टरी बोलते हैं। जैसे रेटिना हो गया तो रेटिना के साथ में उसको रेटिनल आर्टरी बोलते हैं, ठीक है, जो इसको ब्लड सप्लाई करेगा आँख को। तो आप देखे होंगे कि जैसे कि बहुत सारा जहाँ पे चश्मा दुकान आता है, जहाँ पावर का चश्मा बनता है, उसका नाम जैसे रहता है, किसी का मान लीजिए राज ऑप्टिकल है, O T I C K L, Raj optical. तो और भी कई सारा मैंने जितना चश्मा वगैरह की दुकान है तो ज़्यादातर में आप देखेंगे कि अंतिम में वो लोग ऑप्टिकल ज़रूर लगाता है, फलना ऑप्टिकल तो ढेमका ऑप्टिकल, ठीक है। तो ये ऑप्टिकल जो लगाता है इसका भी एक कारण है कि हम लोग का आँख जो है, हम लोग का आँख में एक नर्व जाता है। हम लोग का हर शरीर, जैसे कि नर्वस सिस्टम में हम बताए हैं कि हम लोग का शरीर पूरा जो है नर्व के जाल से बना हुआ है, और हम लोग का हर काम करने के लिए, जैसे ये हाथ को भी ऐसे उठाना पड़ रहा है तो दिमाग सेंस कर रहा है, वो नर्व के थ्रू सेंस कर रहा है। तो हम लोग का आँख अगर देख रहा है या किसी चीज़ को देख के उसको दिमाग तक पहुँचा रहा है तो वो नर्व के थ्रू हो रहा है। तो आँख में जो नर्व काम करता है उसका नाम है तो है ऑप्टिक नर्व, ऑप्टिक नर्व। इसीलिए क्या है कि ये ऑप्टिकल नाम पड़ जाता है सारा चश्मा दुकान का, जहाँ पे आँख का जो है इलाज होता है या आँख का आपका चश्मा बनता है, पावर का चश्मा बनता है, वो लोग इसलिए ऑप्टिकल लिखता है, क्योंकि जो ऑप्टिक है ना वर्ड, ये ऑप्टिक नर्व हम लोग का आँख में जाता है। इसके बाद आ जाता है हम लोग नाक में।
नोज, इसको बोलते हैं नाक, ठीक है। नाक का काम होता है हम लोग का सांस लेना, ठीक है, स्मेल करना। किसी भी चीज़ अगर मान लीजिए कोई महक रहा है तो उसको स्मेल करके नाक बता देता है कि ये मीठा चीज़ है, कि ये मिर्चाई है, कि ये आपका गुड़ का बना हुआ है, ठीक है। वो चीज़ को स्मेल करके बना देता है कि किस चीज़ का धुआं है, गैस कहीं से लीक हो रहा है कि कहीं पे ताल तार जल रहा है, ठीक है। तो हर चीज़ हम लोग का कौन सेंस करता है, वो नाक सेंस करता है। ये भी एक सेंसरी ऑर्गन में आ जाता है, ठीक है। और नाक से क्या है कि हम लोग श्वसन भी ले सकते हैं। श्वसन तो इंसान मुंह से भी ले सकता है, लेकिन नाक ज़्यादा सेफ्टी होता है, क्योंकि नाक में जो हम लोग जो बाहर से हवा लेते हैं उसमें कई तरह का डस्ट, धूल, मिट्टी पड़ा हुआ रहता है। तो नाक वो सब हम लोग को क्या है फिल्टर करके हम लोग के lungs तक पहुँचाता है। जो नहीं फिल्टर हो पाता है वो फिर जाके lungs में फिल्टर हो जाता है, ठीक है। नाक में जो है अंदर में इसीलिए हेयर भी रहता है। आप देखते होंगे कि हम लोग कभी-कभी जैसे नाक से जो है निकलता है ना, नकटी निकलता है हम लोग तरह बोलते हैं, वो जो बाहर का डस्ट वगैरह रहता है, गंदा वगैरह, वही जाके वहाँ पे जम जाता है, उसी को लोग खोदते रहता है। आदत है बहुत लोग का नाक खोदने का। तो ये नाक हो गया। इसके बाद हम लोग का आ जाता है, नाक के बाद हम लोग का आ जाता है ईयर। ईयर में क्या हो गया, कान बोलते हैं, ठीक है। कान का क्या काम है, कान का सुनना काम है। शरीर की सबसे छोटी हड्डी जो है स्टेप्स वो कान में पाई जाती है। ये कान का ये जो बाहर पार्ट है, मेन कान जो है हम लोग का अंदर रहता है। तीन हड्डी होती है, मेलियस, इनकस और स्टेप्स, ये हम कंकाल वाला पार्ट में बता दिए हैं। और भी कई पार्ट होता है कान का, अगर वो हम लोग एक अलग टॉपिक बनाएंगे कान के लिए स्पेशल, उसमें पूरा डिटेल में पढ़ेंगे। कान का दो काम होता है, पहला काम होता है सुनना जो बहुत ज़रूरी है, और दूसरा काम होता है वो बैलेंस बनाना, ये भी हम बताए हुए हैं। तो दूसरा काम जो होता है वो बैलेंस बनाना होता है, ठीक है। हम लोग का कान जो है बैलेंस बनाने का काम भी करता है। जैसे कि हम लोग चल फिर रहे होते हैं, अचानक से कोई गड्ढा मिल गया या हम लोग को ईंटा से जैसे ठोकर लग गया तो अचानक से हम लोग गिर जाते हैं या कभी-कभी गिरने से बच जाते हैं। तो जो बैलेंस बनाने का काम करता है वो तो हम लोग का ब्रेन सेंट्रल नर्वस सिस्टम करता ही है, लेकिन वो अकेले तो नहीं कर सकता है हर चीज़, तो वो चीज़ सब डिवाइड मार दिया है। तो कान का काम भी क्या है, वो बैलेंस बनाने का काम है, ठीक है। बाहरी ऑर्गन में ये हो गया। इसके बाद एक आ जाता है टंग, टी ओ एन, इसको बोलते हैं जिह्वा या फिर जीभ। जैसे सांप का जीभ लप लपाता है या, या, वैसे तरह का इसको जीभ बोलते हैं, टंग बोलते हैं। टंग का मेन काम होता है टेस्ट को पहचानना, जैसे स्मेल का पहचानना हो गया नाक का, और टेस्ट को पहचानना। जैसे मान लीजिए कि ए, ए, जो तार जल रहा है वो पहचान लिया कौन, नाक पहचान लिया। लेकिन कोई चीज़ खाना है, जैसे खाना में नमक बना है कि नहीं बना है, जब बहुत ज़्यादा नमक हो गया कि कम नमक हो गया, ठीक है, उसको, उसको कौन पहचानता है, उसको जीभ पहचानता है। तो आप लोग देखते होंगे कि औरतें लोग जो घर में खाना बनाती है, कभी-कभी सब्जी में झोर में से थोड़ा सा दो बूंद चुला के और उसे चाट के देखती है कि उसमें नमक हुआ है कि नहीं है। अब वो मैंने पूरा कढ़ाई को तो नहीं ना जूठा कर सकता है लोग, तो थोड़ा सा निकाल के चाट के देखता है दो बूंद, जीभ से पता चल जाता है, मैंने पेट में जाने की ज़रूरत नहीं है।
टेस्ट, टेस्ट पहचानने के लिए पेट में जाने का ज़रूरत नहीं, वो जीभे से पता चल जाता है कि टेस्ट बना है कि नहीं बना है। पेट में तो सिर्फ जाता है, वो पेट भरने के लिए जाता है। एक्चुअल में हम लोग को अगर टेस्ट का आनंद लेना है तो वो थोड़ा सा ही में जीभ में हो जाता है, लेकिन पेट में जाता है पेट भरने के लिए और फिर मन भरने के लिए, है ना। तो ये हो गया जीभ का काम। मुंह का काम हो गया हम लोग का खाना पीना, माउथ, टीथ है हो गया, दांत का काम हो गया उसको चबाना, ठीक है। तो ये सब जो है वो बाह-, बाहरी अंग में आ जाता है, EXTERNAL ORGAN में आ जाता है, ठीक है। अब अगर हम लोग बात करेंगे इंटरनल ऑर्गन की, आंतरिक ऑर्गन की, तो आंतरिक ऑर्गन में सबसे पहले जो हम लोग आ जाता है, यहाँ पे आ जाता है brain, ठीक है, जिसको हम लोग दिमाग भी बोलते हैं, बुद्धि, लूर भी बोलते हैं लोग, और अक्कल। अब एगो बहुत बड़ा माने बहुत प्रचलित कहावत है, अक्कल बड़ा कि भैंस, ये सुने होंगे कि अगर बचपन में हम लोग को बहुत लोग बुड़बक बना लेता था कि तुम अक्कल लोगों की भैंस लोगे, माने बड़ा कौन सा है, तो हम लोग को तो अंदर बुद्धि था नहीं, लूर था नहीं, तो हम लोग बोलते थे कि भैंसे ना बड़ा, तो हम लोग भैंसे ले लेते तो हम लोग को बुद्धू बना देता था। तो बोलता था कि अक्कल रहेगा तब ना भैंस लोगे। तो अक्कल का मतलब हुआ वही कि हम लोग के पास में कितना दिमाग है, कितना brain है, ठीक है। तो बचपन में क्या है कि बच्चा में बहुत लोगों का brain जो है छोटा होता है, अविकसित होता है, तो हम लोग उतना उस तरह से मेच्योर नहीं हो पाते हैं। लेकिन जैसे जैसे लोग बड़ा होता है तो उन लोग का brain क्या है कि विकसित हो जाता है, मेच्योर हो जाता है, तो हम लोग उस तरह की बात करते हैं। Brain हम लोग के शरीर का सबसे मेन ऑर्गन है, मेन पार्ट है, सेंट्रल नर्वस सिस्टम, ये मेन एकदम हेडक्वार्टर समझ लीजिए यही है, ठीक है। यहीं से सारा कंट्रोल होता है हम लोग का, जितना इंटरनल ऑर्गन है, जितना EXTERNAL ORGAN है, सबको कौन कंट्रोल करता है, सबको यही कंट्रोल करता है। ये brain का काम हो गया। याद रखने का काम brain का है, भूख लगाना काम brain का है, प्यास लगाना काम brain का है, यूरिन लगाना काम brain का है, ठीक है। हम लोग का खाना जो खा लिए अंदर वो बस मुंह तक रहता है, अंदर ढकेल देने के बाद वो पचाने का काम brain का है, उसमें से क्या एब्जॉर्ब करना है वो सब काम brain का है, क्या निकाल के बाहर फेंक देना है वो सब काम brain का है। तो ये हो गया एक, एक आंतरिक भाग में brain. इसके बाद हम लोग का आंतरिक भाग में brain के बाद यहाँ पे अगर नीचे जैसे उतरते जाएंगे तो यहाँ पे आगे छाती में, छाती में क्या रहता है, lungs रहता है। Lungs को क्या बोलते हैं हिंदी में, फेफड़ा। कितना पीस रहता है, दो पीस रहता है। ये शरीर का सबसे हल्का ऑर्गन है, क्योंकि फेफड़ा जो है शरीर का सबसे हल्का ऑर्गन है, इसमें हवा भरा रहता है, ठीक है, हवा निकल जाता है तो इसमें और कुछ रहता नहीं है। इसका काम क्या है कि बाहर से जो हम लोग सांस लेते हैं, जो हवा लेते हैं, उसमें से ऑक्सीजन को ये शरीर के अंदर पहुंचाता है ब्लड में, और ब्लड में जो कार्बन डाइऑक्साइड रहता है उसको ये निकाल करके और फिर हम लोग बाहर कर देता है, ठीक है। इसीलिए हम लोग पढ़े हैं कि हम लोग जो सांस लेते हैं उस समय ऑक्सीजन लेते हैं और छोड़ते हैं उस समय कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। लेकिन सिर्फ ऑक्सीजन लेते हैं या कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते नहीं हैं, हम लोग तीनों लेते हैं, माने O2 भी लेते हैं, CO2 भी लेते हैं, और एक और है नाइट्रोजन, ठीक है।
नाइट्रोजन भी लेते हैं। तो O2 ज़्यादा मात्रा में रहता है, जैसे कि O2 मान लीजिए कि आपका छियानवे परसेंट हो गया, CO2 आपका जो है कि दो परसेंट हो गया, और नाइट्रोजन क्या है कि आपका मान लीजिए चार परसेंट हो गया, ठीक है। तो चौरानवे और चौरानवे परसेंट, दो छियानवे और चार सौ परसेंट हो गया। तो उस समय जब हम लोग लेते हैं तो ऑक्सीजन ज़्यादा रहता है, और जब छोड़ते हैं उस समय ऑक्सीजन जो है दो परसेंट रहता है, और सी ओ टू बढ़ के चौरानवे हो गया, और नाइट्रोजन जितना लेते हैं उतना हम लोग छोड़ देते हैं। तो ये काम जो है हम लोग का lungs का है, ऑक्सीजन ज़्यादा लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा छोड़ते हैं, क्योंकि हम लोग का शरीर को क्या है कि ज़्यादा ऑक्सीजन को ज़रूरत है काम करने के लिए, क्या है ऑक्सीजन को ज़रूरत है। ये हो गया lungs. अब lungs के बाद आता है हम लोग का हृदय। हृदय इसको हम लोग क्या बोलते हैं, heart, दिल, cardiac, मेडिकल टर्म है cardiac, हृदय हिंदी में बोलते हैं, दिल भी इसको बोला जाता है, इंग्लिश में इसका नाम heart है। इसका भी बहुत मेन काम है, ये हम लोग का शरीर का दूसरा सबसे बड़ा महत्वपूर्ण अंग है। पहला क्या है कि brain है, दूसरा हृदय है। हृदय को काम करने के लिए brain की आवश्यकता नहीं होती है, लेकिन वो साथ में जुड़ा हुआ रहता है। आप देखे होंगे कि बहुत लोगों का क्या है कि जब brain डेड हो जाता है तो, तो भी उनका हृदय काम करते रहता है, तभी लोगों का क्या है कि हृदय ट्रांसप्लांट हो जाता है। बस उसको क्या है, हृदय को ब्लड चाहिए होता है, माने ऑक्सीजन चाहिए होता है। अगर उसको ऑक्सीजन मिलते रहेगा तो उसको किसी दिमाग की आवश्यकता नहीं है काम करने के लिए, वो खुद से काम करते रहता है। क्योंकि ये heart में जो है, heart में एक मसल्स होता है, ठीक है, sino arterial node, SA node बोलते हैं, वो एक इलेक्ट्रिक इंपल्स जारी करता है, जिसके वजह से वो पंप करता है और पंप करते रहता है। अगर मान लीजिए पंप कर रहा है तो फिर उसको अगर ऑक्सीजन भी मिलते रहेगा तो कोई दिक्कतें नहीं है, ठीक है। brain बस इसको इतना सेंस करता है कि तुमको ज़्यादा धड़कना है कि तुमको कब धड़कना है, ठीक है। मान लीजिए हम जैसे कि दौड़ रहे हैं तो brain उसको बोलेगा कि अब तुम ज़्यादा धड़को क्योंकि उसको ज़्यादा का ज़रूरत है। अब मान लीजिए कि हम सूत गए हैं तो बोलेगा कि तुम कम धड़को क्योंकि अभी सूतल है, उसको ऑक्सीजन का ज़रूरत नहीं है, तो तुम काहे फुदफुदा रहा है बेकार में, ठीक है। तो brain बस इसको इतना सेंस करता है हृदय को, और बाकी बात हृदय अपना काम खुद करता है बिना रुके 24 आवर्स जीवन भर। जब से आप पैदा लेते हैं माँ के गर्भ से ही आपका हृदय धड़कना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। उसको हम लोग फीटल heart साउंड बोलते हैं। और वहाँ से फिर आपके मृत्यु तक जो है, मृत्यु होने से पहले तक आपका हृदय धड़कते रहता है। ये हो गया एक आंतरिक ऑर्गन में। इसके बाद हम लोग का क्या आ जाता है, डायाफ्राम आ जाता है। lungs और हृदय के नीचे एक ऑर्गन होता है जिसको हम लोग बोलते हैं डायाफ्राम। मान लीजिए कि ये आपका lungs हो गया, ठीक है, और यहाँ पे आपका हृदय हो गया।
ये हृदय हो गया। तो इसके नीचे जो एक ऑर्गन रहता है इसको बोलते हैं डायाफ्राम, ठीक है। ये क्या होता है, जब हम लोग सांस लेते हैं तो डायाफ्राम नीचे चला जाता है, जिसके वजह से lungs क्या है हम लोग का एक्सपेंड कर जाता है, ठीक है। और जब हम लोग सांस छोड़ते हैं तो डायाफ्राम फिर से ऊपर आ जाता है, जिससे हम लोग का lungs क्या है वो सिकुड़ जाता है। तो डायाफ्राम का मेन काम यहाँ पे ये है, ठीक है, कि वो जब हम लोग सांस लेते हैं तो वो ऐसे नीचे आ जाता है, और ये भी रिब्स के अंदर में ही रहता है। जो हम लोग का पसली रहता है ना, जो बारह बारह गो इधर और बारह गो इधर, चौबीस गो, उसके अंदर में ही रहता है ये, ठीक है। हम लोग का इंटरनल ऑर्गन को सपोर्ट करने के लिए कंकाल का पूरा ढांचा बनाया हुआ है। जैसे brain को सपोर्ट करने के लिए स्कल है, उसी तरह से lungs और हृदय को सपोर्ट करने के लिए रिब्स है, और kidney और liver को भी सपोर्ट करने के लिए क्या है, यहाँ पीछे तरफ से रिब्स पूरा ऐसे निकला हुआ है, बस आगे से नहीं है, ठीक है। इसीलिए लोग देखते हैं कि लोग चाकू मारता है तो पीछे से ज़्यादा नहीं मारता है, आगे से मारता है। और अगर पीछे से मारता भी है ना तो यहाँ पे नीचे मारेगा, जहाँ पे रिब्स हड्डी नहीं रहता है तो फंस मारे घुस जाता है। तो ये हो गया डायाफ्राम, ठीक है। डायाफ्राम के बाद हम लोग जानेंगे stomach. यहाँ पे stomach रहता है, लेफ्ट साइड में stomach रहता है, ठीक है। stomach का क्या काम है, उसका काम है खाना को पचाना। जैसे हम लोग जो खाना खाते हैं, हम लोग जो खाना खाते हैं, stomach को पेट भी बोलते हैं, उदर भी बोलते हैं। हम लोग जो खाना खाते हैं वो हम लोग मुंह से होते हुए इसोफेगस होते हुए वो चला जाता है stomach में। stomach में एक एसिड रिलीज होता है जिसको बोलते हैं एच सी एल, हाइड्रोक्लोरिक एसिड। ये क्या करता है कि हम लोग को सारा खाना को फ्लूइड में बदल देता है। जैसे हम लोग कोई भी हार्ड पार्टिकल खाएं, जैसे रोटी खाएं या चावल खाएं, या मान लीजिए कि आटा का लट्ठो खा लिए, गुड़ वाला लट्ठो जो टाइट रहता है, या चिकन खा लिए, मटन खा लिए, जो भी, तो वो सब क्या है कि हार्ड पार्टिकल है, ठीक है, वो सॉलिड है। तो वो अगर हम लोग अंदर खाते हैं अपना दांत से चबा के उसको, तो 50% तो वो उसको डाइजेशन दांत में ही हो जाता है। और बाकी बात जो अंदर जो जाता है तो वहाँ पे हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो रिलीज होता है, ये जैसे जस्ट लाइक तेजाब की जैसा काम करता है, कोई भी चीज़ को तो पूरा जला के एकदम रख कर देता है। तो हम लोग कुछ खाते हैं तो वो stomach में जाता है, उसको फ्लूइड में बदल देता है, और उसके बाद वो चला जाता है कहाँ पे, स्मॉल इंटेस्टाइन में। स्मॉल इंटेस्टाइन, छोटी आंत, यहाँ पे स्मॉल इंटेस्टाइन में उसका सारा एब्जॉर्ब होता है, न्यूट्रिएंट्स, विटामिन वगैरह। इसके बाद चला जाता है लार्ज इंटेस्टाइन में। लार्ज इंटेस्टाइन में जितना पानी वगैरह है वो सब आता है, और उसके बाद फिर वो सॉलिड वेस्ट निकल जाता है स्टूल के सहारे, ठीक है। ये हो गया stomach. stomach के बाद जानेंगे हम लोग spleen. spleen यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में ही रहता है। spleen भी एक ऑर्गन है जिसको हम लोग लिम्फ का, लिम्फेटिक सिस्टम यानी लिम्फ का सबसे बड़ा ऑर्गन बोलते हैं। लिम्फ, लिम्फ ऑर्गन है उसको बोलते हैं, लिम्फ ऑर्गन। किसको बोलते हैं, spleen को। इसको हिंदी में प्लीहा बोलते हैं, ठीक है। spleen, spleen का मेन काम है हम लोग का शरीर को बाहर का जेम्स से या एंटीजन से बचाना। एक तरह से वो डिफेंस सिस्टम का काम करता है हम लोग के शरीर में spleen, ठीक है। spleen में क्या रहता है कि 350 एम एल ब्लड रहता है। इसको हम लोग आरबीसी का कब्र भी बुलाते हैं spleen को, आरबीसी का कब्र। 350 एम एल ब्लड इसमें हमेशा रहता है, ठीक है।
और spleen में क्या है कि ल्यूकोसाइट भी रहता है, जैसे वाइट ब्लड सेल भी रहता है और रेड ब्लड सेल भी रहता है। हम लोग का जो रेड ब्लड सेल का जो लाइफ स्पान डे माने 120 दिन के बाद जब रेड ब्लड सेल आरबीसी हम लोग का जब मर जाता है तो वो कहाँ जाता है, वो यहीं पर spleen में ही जाता है। तो जो 350 एमएल रहता है उसी में से वो जाता है spleen में, और नया वाला फिर निकल जाता है और पुराना वाला spleen में जा कर के टूट जाता है, वहीं पर मर जाता है। इसीलिए इसको आरबीसी का कब्र बोलते हैं spleen को। और spleen का एक काम और है जो बहुत ज़रूरी है, वो लिम्फ ऑर्गन भी है। और लिम्फेटिक सिस्टम हम लोग का बॉडी में डिफेंस सिस्टम के तहत काम करती है, और वहाँ से वो ल्यूकोसाइट वगैरह, लिम्फोसाइट वगैरह जो वाइट ब्लड सेल का होता है, जो हम लोग को शरीर में जो है बैक्टीरिया और जीवाणु से जो है वो लड़ता है, वो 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 वाइट ब्लड सेल भी spleen में रहता है, ठीक है। अब spleen के बाद हम लोग आ जाते हैं gall bladder. Gall bladder एक ऑर्गन है जिसको बोलते हैं पित्त की थैली, पित्ताशय। gall bladder को क्या बोलते हैं? पित्ताशय, पित्ताशय है ना, यानी कि पित्त की थैली, पित्त का घर। gall bladder का क्या काम है, वो liver से कनेक्ट रहता है। जब liver बाइल सेक्रेट करता है वो gall bladder में आके स्टोर होता है। और वो बाइल का क्या काम होता है, जब हम लोग खाना खाते हैं या हम लोग के शरीर में जब माने कोई फैट वाला चीज़ खाएं तो वो उसको फैट को एब्जॉर्ब करता है, या अगर बहुत ज़्यादा फैट हो गया तो उसको ब्रेक डाउन भी करता है, ठीक है, ब्रेक डाउन करता है और उसको एब्जॉर्ब करके हम लोग का बॉडी में ले आता है। ये काम होता है बाइल का, जो कि gall bladder में स्टोर रहता है। इसके बाद हम लोग बात करते हैं liver का। liver हम लोग का बॉडी का इंटरनल ऑर्गन है और वो सबसे बड़ा ऑर्गन है। इंटरनल ऑर्गन में सबसे बड़ा ऑर्गन कौन है? liver. इसको यकृत भी बोलते हैं और जिगर भी बोलते हैं, ठीक है, यकृत और जिगर, liver. liver का मेन काम हो जाता है डिटॉक्सी, किसी भी चीज़ को डिटॉक्सीफाई करना। जैसे कोई भी टॉक्सिक चीज़ आ रहा है तो उसको डिटॉक्सिक कर देगा। मान लीजिए कि हम कोई मेडिसिन खाए हैं तो मेडिसिन को वो पूरी तरह से एकदम छान करके और भेजेगा। जैसे हम लोग जहर, जैसे कोई जहर पी लेता है तो वो liver उसका जो है फेल हो जाता है, kidney भी फेल हो जाता है, क्योंकि वो वो चीज़ उन लोगों का काम है उसको छानना, उसको फिल्टर करना, ठीक है। ये ये क्या काम है? डिटॉक्सीफाई करना liver का काम है। इसके बाद हम लोग आ जाते हैं pancreas में। pancreas को क्या बोलते हैं? अग्नाशय। pancreas को क्या बोलते हैं? अग्नाशय। pancreas का ही बहुत महत्व महत्वपूर्ण काम है। pancreas जो है हम लोग का एक पैनक्रियाटिक एंजाइम रिलीज करती है, जो कि हम लोगों के खाना पचने में, डाइजेस्ट होने में बहुत हेल्प करता है। इसके अलावा pancreas का और भी काम है जो कि वो भी महत्वपूर्ण है। वो तीन हार्मोन का जो है एंजाइम या हार्मोन जो भी बोलिए उसका प्रोडक्शन करती है। पहला अल्फा सेल है, उसके अंदर तीन सेल जो होता है उस, उससे वो करती है, ठीक है। एक का नाम है अल्फा, बीटा और डेल्टा। ये तीनों एक कोशिका, एक सेल है जहाँ से प्रोड्यूस होता है। अल्फा सेल से प्रोड्यूस होता है ग्लूकागन, बीटा सेल से प्रोड्यूस होता है इंसुलिन और डेल्टा सेल से प्रोड्यूस होता है somatostatin. G H R I H hormone, इसको सोमाटोस्टेटिन बोलते हैं, growth hormone releasing inhibiting hormone, growth hormone releasing inhibiting hormone, ठीक है। ये तीनों pancreas से प्रोड्यूस होता है, ग्लूकागन, इंसुलिन और सोमाटोस्टेटिन। इंसुलिन का क्या काम है ये हम डायबिटीज वाला पार्ट में बता ही दिए हैं। ग्लूकागन भी जो है वो ग्लूकोज के तौर पे हम लोग का बॉडी में स्टोर रहता है। वो हम लोग का बॉडी में अगर शुगर कम हो गया है या शुगर ज़्यादा हो गया तो उसको मेंटेन करने में, अगर शुगर कम हो गया है तो उसको बढ़ाने का काम ग्लूकागन का है, अगर शुगर बहुत ज़्यादा हो गया है तो उसको कम करने का काम इंसुलिन का है, और ये दोनों अगर फंक्शन अच्छे से नहीं कर रहा है तो उसको देखने का काम सोमाटोस्टेटिन का है। इसीलिए डायबिटीज़ जिन लोगों को होता है तो दो तरह का डायबिटीज़ होता है, टाइप वन और टाइप टू। एक इंसुलिन डिपेंडेंट होता है, एक नॉन इंसुलिन डिपेंडेंट होता है। तो उसमें क्या होता है कि pancreas का ये जो बेटा वाला सेल है जो इंसुलिन प्रोड्यूस करता है यही खराब हो जाता है, तो इंसुलिन वो निकलबे नहीं करता है। उससे क्या होता है कि उनको डायबिटीज़ हो जाता है, और डायबिटीज़ हो जाता है तो जब वो डॉक्टर के पास जाते हैं तो उनको बाहर से इंसुलिन लगाया जाता है ताकि उनका डायबिटीज़ कंट्रोल में रहे। अब हम लोग pancreas के बाद आ जाते हैं kidney. kidney का बात करें तो kidney एक उत्सर्जी अंग है जो कि महत्वपूर्ण उत्सर्जी अंग है। उसका बहुत सारा फंक्शन है kidney का। हर शरीर से हम लोगों का नाइट्रोजनस वेस्ट को निकालना, एक्सेस वाटर को निकालना, ब्लड प्रेशर मेंटेन करना, हम लोग के शरीर में एरिथ्रोपोइटिन का प्रोडक्शन करना जो कि ब्लड को बनाने में हेल्प करता है, पीएच बैलेंस मेंटेन करना, एसिड बेस बैलेंस मेंटेन करना, कैल्सीट्रॉल हार्मोन को मेंटेन करना, रिलीज करना, जिससे हम लोग के ब्लड में कैल्शियम की जो है मात्रा कम नहीं होती है, बनी हुई रहती है। तो kidney को इंग्लिश में, kidney को kidney बोलते हैं इंग्लिश में, मेडिकल टर्म में उसको रेनल बोलते हैं, उसका हिंदी में वृक्क और गुर्दा भी उसको बोला जाता है। तो kidney का ये सब सारा काम है। और kidney के बाद जो आ जाता है वो यूरेटर, यूरेथ्रा और ब्लाडर, वो सब तो उसी के सिस्टम में लगा हुआ है। इसके बाद जो अंतिम में हम लोग जानेंगे वो हम लोग जानेंगे reproductive organ के बारे में। reproductive organ, इसमें क्या है, प्रजनन, प्रजनन तंत्र में हम लोग पढ़ते हैं। जो प्रजनन ऑर्गन अंग होते हैं, प्रजनन अंग, उसमें मेल और फीमेल में अलग अलग रहते हैं। मेल में जो रहता है वो टेस्टिस बोलते हैं, फीमेल में जो रहता है वो ओवेरी बोलते हैं। ये प्रजनन अंग है, इसके बारे में हम लोग और डिटेल में reproductive सिस्टम यानी प्रजनन तंत्र में पढ़ेंगे। तो आज हम लोग मोटा मोटी जान गए कि हम लोग के शरीर में जो जो ऑर्गन रहता है, ठीक है, वो क्या क्या काम करता है। जैसे बाहरी ऑर्गन हो गया, स्किन हो गया, आँख हो गया, नाक हो गया, कान हो गया, मुंह हो गया, जीभ हो गया, ठीक है। और इंटरनल ऑर्गन में हम लोग का रहता है दिमाग, brain. इसके बाद हम लोग का यहाँ lungs आ जाता है, हृदय यानी कि दिल आ जाता है, उसके बाद डायफ्राम आ जाता है, stomach है, spleen है, gall bladder है, pancreas है, liver है और kidney है। तो ये सब का अलग-अलग काम है और ये सब महत्वपूर्ण काम है। तो आप लोगों को अगर पहले से पता था तो वेल एंड गुड, जिनको नहीं पता था वो वीडियो देखिए और सीखिए। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।